नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. दैनिक राशिफल सबसे पहले जानते हैं दैनिक पंचांग के बारे में। 2 सितंबर 2024 सोमवार का दिन है। भाद्रपद माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि नक्षत्र है मघा। शिव नामक योग बन रहा है। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह पचपन से दोपहर बारह पैंतालीस तक। राहु काल का समय सुबह सात तीस से सुबह नौ बजे तक। राहु काल के समय में कोई भी नहीं और शुभ कार्य ना करे, विघ्न आ सकती है। अब बात करते हैं आज के राशिफल की। वृश्चिक राशि, आज का दिन आपके लिए अच्छा है। खासकर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए ज़्यादा बढ़िया है। शिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी। आज पढ़ाई लिखाई पर भी फोकस रहेगा। बस बेवजह किसी से भी उलझिएगा मत और समय नष्ट मत कीजिएगा। आज संपत्ति प्रॉपर्टी का लाभ होने के योग है, लेकिन कुछ वृश्चिक वालों को कार्यक्षेत्र में थोड़ा सा विपरीत परिस्थिति का भी सामना करना पड़ सकता है। खासकर जो लोग नौकरी करते हैं, क्रोध पर कंट्रोल रखिएगा, नहीं तो हो सकता है सीनियर से आपका विवाद हो जाए, तो इससे बचना होगा। हालांकि आपकी चिंताएं दूर होंगी, जीवन साथी का हर कदम पर सपोर्ट मिलेगा, जिसके कारण पारिवारिक जीवन भी आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आज अगर कहीं आप निवेश करते हैं तो वो निवेश आपको समृद्धि देगा, धन बढ़ाएगा और किसी खास व्यक्ति की तरफ आज आप आकर्षित होते भी नजर आएंगे। आज शिव जी को एक लोटा जल अर्पित करके ही दिन की शुरुआत कीजिएगा तो अति उत्तम है। वैसे स्वास्थ्य भी बढ़िया रहेगा, लेकिन दिन की शुरुआत योगा एक्सरसाइज से करें, अच्छा खान पान अपनाएं, खान पान में बदलाव करें, बहुत उत्तम रहेगा। महत्वपूर्ण मुद्दों पर थोड़ा ध्यान केंद्रित करने में भी आप समय दीजिएगा, यानी महत्वपूर्ण मुद्दों पर थोड़ा सा आप खुलकर बात कीजिएगा। तो आज के दिन किसी भी इम्पोर्टेंट कार्य के बारे में अपने विरोधी को ही तो क्या किसी को भी ना बताएं जब तक वो कार्य आपका बन नहीं जाता, क्योंकि हो सकता है योजनाओं में वो बाधा डालें। कार्य क्षेत्र में हालांकि सबसे तालमेल बिठाकर चलिएगा। किसी भी प्रकार से आप अपने मन को कार्य में व्यस्त रखें और अगर आप राजनीतिक क्षेत्र से जुड़े हैं तब विरोधियों पर नजरें बनाए रखें। जो व्यापारी भाई हैं, अगर पार्टनरशिप में काम करते हैं या आपके अंदर जो लोग काम करते हैं, आपके सहायक हैं, उनसे धोखा मिल सकता है। हर तरफ नजरें बनाए रखें और कोई भी काम किसी के ऊपर मत छोड़िए, ना ही आंखें बंद कर भरोसा कीजिए। महत्वपूर्ण कार्य में विलंब होने से थोड़ी सी मन की खिन्नता है, लेकिन फिर वो अंततः आपकी बन जाएगी, तो इसके लिए आपको पॉजिटिव मानसिकता की आवश्यकता होगी। आज लंबी दूरी की यात्रा के योग हैं। विदेशी कंपनी से जुड़े लोगों को बहुत ज़्यादा जैसे आप एकदम से शांत रहिए, बहुत ज़्यादा ना अच्छा आपको करना है एकदम से तैश में आकर, ना ही बुरे तरफ जाना है। जो व्यापारी भाई हैं, खर्चा है लेकिन फिर भी लाभ होगा। और अगर आप कोर्ट कचहरी मुकदमे जैसी चीज़ों में फंसे हुए हैं तब अच्छे से तमाम पैरवी कीजिए या ले देकर बाहर से टाल दें तो ज़्यादा उत्तम रहेगा आपके लिए। अगर आप अविवाहित हैं, विवाह तय होने के योग हैं। प्रेम संबंध के मामलों में थोड़ी निराशा दिखती है, लेकिन जब आप प्रेम का इजहार करेंगे तो आपको घबराहट महसूस होगी, तो किसी दोस्त की सहायता ले सकते हैं ताकि आपका रिश्ता और बेहतर हो, अनुकूल आपको सामने से रिस्पॉन्स मिले और हो सके हो सकता है कि वो प्रस्ताव भी आपका प्रेम का स्वीकार कर लें।
तो क्रोध नहीं करना है, शांत रहिए। वस्त्र वाहन के रखरखाव पर थोड़ा खर्चा बढ़ेगा, अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। थोड़ा सा छने रुष्टा छने तुष्टा की स्थिति है, ख्याल रखें। आपका शुभ रंग रहेगा आज के दिन नारंगी, भाग्य साथ निभाएगा अस्सी प्रतिशत, भाग्यांक दो है। तो आज खासकर पसंदीदा कार्य को करेंगे तो ज़्यादा अच्छा फील होगा और ज़िंदगी की जो आपाधापी है उसमें से थोड़ा वक्त अपने लिए चुराइए।